The interesting applications of uh, Lenz's law. So these examples are the application applications of Lenz's law. अब आप यहाँ देखेंगे मज़ेदार चीज़ कि हम लेंस लॉ जो हमने पढ़ा उसको हम अप्लाई करेंगे इसकी हेल्प से। सो लेंस लॉ में हमने पढ़ा था कि जो ईएमएफ कॉइल में पैदा होती है वो कुछ इस तरीके से करंट प्रोड्यूस करती है ताकि वो चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स को अपोज कर सके। तो ये कंसेप्ट आपने यहाँ देखना है इस एप्लीकेशन में। सो एग्जांपल नंबर 6.4 ये आपको बहुत सुंदर तरीके से सिखाएगा। आ, ये फिगर है 6.7 जिसके बारे में बात की गई है। इसमें एक planar loop of different shapes ये लूप्स हैं जैसे वन में है A B C D and then A B C triangular loop है और एक कोई इरेगुलर शेप वाला है। So moving out of out और into the region of magnetic field which is directed normal to the plane of the loop away from the reader. So reader जैसे देख रहा हो तो उसके हिसाब से इसको बनाया हुआ। Determine the induced induced current जो करंट है इसके बीच में कैसे पैदा होगा in each loop using the Lenz law. So ये बड़ा इंटरेस्टिंग uh, आपके लिए प्रॉब्लम है ये सीखने के लिए कि लेंस लॉ को हम कैसे अप्लाई करते हैं। मैं इस डायग्राम को दोबारा फिर से बनाने की कोशिश करता हूँ जो आपको फिर अच्छे तरीके से समझाने के लिए। देखिए ये जो प्लेन वाला पार्ट है इसको आप कुछ ऐसे तरीके से समझिए, ये कुछ इस तरीके से है और इसमें ये जो क्रॉस वाला पार्ट है ये आपको पता है, ये बताता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है, जो यूनिफॉर्म फील्ड है, it is directed into the plane of the paper. Okay, ये यूनिफॉर्म फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है क्योंकि जो क्रॉसेज हैं वो इक्विडिस्टेंट बनाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको, यदि नहीं भी बने तब भी इनको इक्विडिस्टेंट ही कंसिडर करना है। अब देखिए यदि इसका ये क्रॉस पार्ट है तो इसका मतलब क्या है कि यदि आपने फील्ड लगाया तो इसका जो अपर पार्ट है यहाँ नॉर्थ पोल है और जो ये लोअर पार्ट है यहाँ साउथ पोल है, राइट, यहाँ साउथ पोल है। अब आपने लेंस लॉ लगाना है। आप पहले केस में देखिए कि ये जो रेक्टेंगुलर पार्ट है, ये जो रेक्टेंगुलर पार्ट है ये इस फील्ड में एंटर होने की कोशिश करता है। आप इसको अंदर को धक्का देने की कोशिश करते हैं। ये हो गया ए पार्ट, ये हो गया बी पार्ट, ये हो गया सी पार्ट और ये हो गया डी पार्ट। अब हम आपको साथ लिए चलते हैं लेंस लॉ के ऊपर। वो कहता है कि जैसे ही आप एक कॉयल में मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज होने लगती है, किसी कॉयल में जैसे फ्लक्स इंक्रीज होने लगती है तो ईएमएफ जो में पोलरिटी इस तरीके से बनती है कि वो करंट ऐसे इसमें इस कॉयल में फ्लो करवाए जो इस इंक्रीज इन फ्लक्स को अपोज करे। तो जैसे ही आपकी कॉयल ये इनसाइड the magnetic field जा रही है तो इससे क्या होगा, सबसे पहले मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज होना शुरू हो जाएगी। इस इंक्रीज इन मैग्नेटिक फ्लक्स को रोकने के लिए क्या होगा कि एक रिपल्सिव फोर्स लगेगा। सो रिपल्सिव फोर्स लगने के लिए क्या होगा, आ, ये जो इसका अपर एंड है वो with respect to this north pole या डायरेक्शन ऑफ द फील्ड, ये जो है वो नॉर्थ पोल बन जाएगा। तो नॉर्थ पोल बनने के लिए क्या होगा, इसमें जो करंट है वो कुछ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करेगा। ये देखिए, ये नॉर्थ पोल ऐसे ही बनता है। तो जो करंट है, जो current will flow in the, यही आज सवाल आपसे पूछा है, ये चलेगा A B C D A direction में, so as to oppose the increase in magnetic flux. मतलब आप ऐसे समझ लीजिए कि इसको घुसने नहीं देगा आगे, ऐसे समझना बड़ा आसान है। तो नॉर्थ नॉर्थ को रिपेल करेगा कि भाई घुसना ही नहीं, क्योंकि जैसे ही अंदर की ओर जाएगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज करेगी। तो लेंज़ लॉ ये कहता है कि करंट इस तरीके से पैदा होगा कि वो उसको मैग्नेटिक फ्लक्स को इंक्रीज नहीं करने देगा, इसलिए इसको रिपेल करेगा। रिपेल करने के लिए नॉर्थ का नॉर्थ पोल बनना ज़रूरी है और नॉर्थ पोल बनने के लिए करंट का एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बहना बहुत ज़रूरी है। यदि आपको अभी भी थोड़ा बहुत आ, कम समझ आया हो तो आप दूसरे एग्जाम्पल में हम आपके साथ चलते हैं कि इसमें ये जो ट्रायंगुलर पार्ट है और ये आ, इस यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड से बाहर जाने की, की कोशिश कर रहा है। ये एंड इसका ए हो गया, ये एंड इसका बी हो गया, ये एंड इसका सी हो गया। अब देखिए, यदि ये जो ट्रायंगुलर पार्ट है मैग्नेटिक फील्ड को छोड़ने की कोशिश करेगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या करेगी, इस केस में जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो डिक्रीज करेगी। और यदि मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज करेगी, मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज करने से क्या होगा, चेंज इन फ्लक्स होगी। फ्लक्स डिक्रीज का मतलब क्या होगा, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स होगा। मैग्नेटिक फ्लक्स तो फिर चेंज होगी। अब इस केस में भी लेंज़ लॉ क्या कहता है कि यदि मैग्नेटिक फ्लक्स किसी भी हाल में चेंज होगी तो ईएमएफ का EMF means polarity of the EMF means current इस तरीके से इस इस कॉइल में प्रोड्यूस होगा, इस क्लोज लूप में प्रोड्यूस होगा ताकि इस चेंज का वो विरोध करे। अब देखिए, आपका जो ट्रायंगुलर मास है वो बाहर की ओर जा रहा है, it is it is leaving the magnetic field. So अब ये नॉर्थ पोल है तो इसको बाहर ही दोबारा फिर अपनी ओर खींचेगा। तो इसको अब करंट कैसे बहना है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बहना है। और जब करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बहता है तो ये साउथ पोल को जनरेट करता है। तो ये देखिए आप इस डायरेक्शन में जो है वो करंट बहेगा। अब आपको शायद आ, आसान लगा होगा, तो मुझे उम्मीद है कि आप जो तीसरे वाला जो, जो पार्ट है इसका आंसर अब आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगा। इसके लिए हम पेंसिल का सबसे पहले रंग बदलते हैं। बच्चे बदलते हुए रंगों को देख के चितलू पितलू जैसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। सो, ये एक इरेगुलर शेप है और इसमें कुछ पॉइंट मार्क्स किए हैं। ए बी सी और ये डी और ये जो पॉइंट है ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपका जो इरेगुलर शेप है वो यूनिफॉर्म फ़ील्ड से बाहर जा रहा है। यदि ये फ़ील्ड से बाहर जा रहा है तो क्या होगा? फ्लक्स जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो डिक्रीज करेगी। डिक्रीज करने के से क्या होगा? चेंज इन फ्लक्स होगी। इससे क्या होगा? चेंज इन फ्लक्स होगी। अब आप फिर दोबारा से देखिए ध्यान से कि जो ईएमएफ अब इस तरीके से पैदा होगी कि जो इस चेंज इन फ्लक्स को अपोज करे तो इसकी पोलरिटी इस तरीके से बनेगी कि ये it it tends to produce the current in such a way ये करंट इस तरीके से पैदा करेगी ताकि ये इसके आप बाहर जाने का विरोध करे। यदि आप बाहर ना जाए, यदि ये इरेगुलर जो लूप है ये बाहर ना जाए तो ये नॉर्थ पोल इसको खींचेगा। खींचने के लिए क्या करेगा? तो यहाँ साउथ पोल बनेगा। तो साउथ पोल तभी बनता है जब करंट जो है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करता है। तो इसमें करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करेगा। हमें कह सकते हैं कि in third figure current will flow in the direction of D A B C D. इसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करेगा, इसमें भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करेगा। इसको आप लिख सकते हैं बी ए सी बी, इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा। तो इस उम्मीद के साथ कि आपको जो चीज़ें बताई वो आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होंगी और इस कंसेप्ट को आप आगे लगा सकते हैं। अब आपको प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद अच्छी तरीके से अंदाज़ा होता है कि मात्र मैथमेटिक्स पढ़ लेना एक अलग बात है, पर उसको प्रैक्टिकल शेप में हम जब देखते हैं, रियलाइज़ करते हैं कि वास्तविकता में वो फिज़िक्स कैसे काम करती है, तभी आप चीज़ों का आनंद उठाते हैं। तो आपके आनंद में मैं कमी नहीं करना चाहता। हम इसके बाद एक, एक और प्रॉब्लम करते हैं जिसमें आपको इस, इस, इस लेंज़ लॉ के साथ और गहराई में उतरने का मौका मिलेगा। हम इसके लिए पढ़ते हैं एग्जाम्पल नंबर 6.5। आ, इस एग्जाम्पल में आपके, आपके साथ part A B C D तरह तरह से आपको समझाने की कोशिश की होगी एक प्रॉब्लम देके। इसमें सबसे पहले कहा गया कि आपके पास एक क्लोज लूप है, is held stationary in the magnetic field between the north and south pole of two permanent magnets. तो देख देखिए कि आपने ऐसे किया है कि यदि फॉर एग्जांपल कि ये आपके पास कोई एक नॉर्थ पोल है और ये आपके पास जो है वो साउथ पोल है, इसके बीच में कोई एक करंट, कोई एक सर्कुलर लूप है, इसको आपने स्टेशनरी रखा हुआ है, तो इसमें जो लाइंस ऑफ फोर्सेस होंगी वो, ओहो, It's not working properly, so that is troublesome. So well, इसमें जो लाइंस ऑफ फोर्सेस होंगी वो कुछ इस तरीके से होंगी, नॉर्थ टू साउथ। देखिए, और ये देखिए इसमें नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन में होंगी, आप ये देख सकते हैं। अब आप क्या देख रहे हैं कि यदि आपका कॉयल जो है, जो सर्कुलर लूप है, यदि ये लूप स्टेशनरी है तो स्टेशनरी होने से क्या होगा, फ्लक्स चेंज नहीं होगी, there is no change in flux. और यदि चेंज इन फ्लक्स नहीं होगी तो फिर ईएमएफ पैदा नहीं होगी और करंट भी पैदा नहीं होगा। So this is the conclusion for this. A closed loop is held stationary in the magnetic field between the north and south poles of two permanent magnet is held fixed, right? Uh, so the question is, can we hope to generate the current in the loop by using the strong magnets? No. So however, जैसे जो स्ट्रॉन्ग मैग्नेट हो, जितने मर्जी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट हो, जब तक इसमें फ्लक्स चेंज नहीं होगी तब तक इसके बीच में करंट नहीं आएगा, because change in flux से ईएमएफ पैदा होती है और उसी ईएमएफ से करंट पैदा होता है, तो ऐसा संभव नहीं है। हम दूसरे सवाल की ओर चलते हैं। सवाल में कहा गया कि close loop moves normal to the constant electric field between the plates of the large capacitor. आपके पास कुछ एक, एक कैपेसिटर अरेंजमेंट है जिसके बीच में लूप मूव करता है, आ, तो आप को ये बताना है कि क्या यदि ये लूप इसके बीच में, if the current loop is, is is a current induced in the loop when the when it's wholly inside the region of uh, the capacitor plates or when it is partially outside the plates of the capacitor, the electric field is normal to the plane of the loop. आपने सिंपली समझ लेना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड में इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस के बीच में यदि लूप मूव करता है तो इलेक्ट्रिक करंट पैदा नहीं होता। It is all because of the change in magnetic flux, not electric flux only. इस तो इसका आंसर हम यहाँ लिख देते हैं कि नो, इसका आंसर आ जाएगा no, because uh, in it is no current is induced in no current is induced in either case, चाहे वो बिल्कुल अंदर है चाहे वो पार्शली अंदर है, तो कोई करंट पैदा नहीं होगा किसी केस में भी नहीं। तो हम लिखने के कंपैरिजन में बोल ही देते हैं क्योंकि it is a change in magnetic flux that will produce the EMF, but uh, no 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 electric flux. So current can be in uh, cannot be induced by the changing the electric flux. The simple reason to explain this. So uh, we will now move for the part C of the same problem. अब आप यहाँ देखिए कि जो रेक्टेंगुलर लूप है This is rectangular loop and एक and and a circular loop. एक रेक्टेंगुलर लूप है ये वाला और एक सर्कुलर लूप है। तो are moving out of the uniform magnetic field to a to a field free region, यहाँ की ओर जा रहे हैं ये with a constant velocity v, v velocity से मूव कर रहे हैं, in which the in which do you expect the induced EMF is constant during the passage out of the field region. इसमें जो है EMF constant किसमें आएगा, and the field is normal to the loop. I'll try my best to write it uh, and explain it mathematically. E is equal to minus of uh, d upon dt of phi b. So आप जानते हैं कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो होता है B A cos theta. So theta का तो इसमें वेरिएशन है नहीं, और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो यूनिफॉर्म है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि it is minus of B cos theta and then it is d A upon d T. Okay, so आप यहाँ देखिए कि जब ये इसके बीच में से क्रॉस करेगा तो इसमें जो rate of change of area है वो इस पार्ट में जो है वो यूनिफॉर्म रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, और इसमें ये कांस्टेंट नहीं रहेगा। तो इसका आंसर ये होना चाहिए कि induced EMF is expected to be constant only in case of the rectangular loop. आप समझ रहे हैं ना, यहाँ से आपको समझना है कि इसमें rate of change of area will be constant in case of rectangular loop, and while in case of the circular loop the rate of change of area of the loop during the passage out of the field region will not be constant, and hence induced EMF uh, will vary accordingly. तो EMF देखिए आप इसके यही पार्ट जो है वो इसको कंट्रोल करेगा, तो जिस तरीके से वो चेंज होगा उसी के अकॉर्डिंग जो है EMF पैदा हो जाएगी। तो अब आप चलते हैं हम आपके साथ लास्ट पार्ट की ओर। प्रेडिक्ट करिए कि जो polarity of the capacitor in the situation described in the figure number 6.9, तो इसमें कैपेसिटर आपने रखा हुआ है, इस फिगर को आप ध्यान से देखिए। आ, इसमें जो है जो कैपेसिटर की पोलरिटी किस तरीके की होगी, इसको थोड़ा फिगर को समझना बड़ा ज़रूरी है कि ये किस तरीके का डायग्राम है। इसमें जैसे ही ये जो मैग्नेट है इधर की ओर जा रहा है और ये जो मैग्नेट है वो इधर की ओर आ रहा है, तो कुदरती है, ये सिंपल सी बात है कि ये वाला जो एंड है वो साउथ पोल बन जाएगा और ये वाला एंड है वो नॉर्थ पोल बन जाएगा। So the current will flow in the in in the clockwise direction in this case. So for that sake the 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 end A will become positive and end B will become negative, but it is uh, but difficult uh, to to predict that in which direction this uh, this figure is uh, is drawn in. तो इसका ये वाला पार्ट बेसिकली इधर की ओर है, आपकी ओर है, ए ए ए वाला पार्ट आपका इधर की ओर है, और यहाँ से जो करंट है वो इस क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ से बहेगा, सो that कि ये वाला एंड जो साउथ पोल बन जाएगा। यदि ये वाला एंड साउथ पोल होगा तो नेचुरली दूसरे वाला एंड जो है वो नॉर्थ पोल हो जाएगा। So the so the so the polarity of the capacitor is A is positive and B is now negative with respect to the plate B.
सो, मैं इस हम इस वीडियो को यहाँ बनाना बंद कर रहे हैं और इस उम्मीद के साथ कि जो प्रॉब्लम आपके साथ शेयर की गई है उनसे आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा कि Lenz's law का मीनिंग क्या है, उसका जो मैथमेटिकल पार्ट है उसका फिज़िकल मीनिंग क्या है और किस तरीके से हम उसको प्रॉब्लम में अप्लाई करते हैं। और यदि फिर भी कोई आपको क्वेरी रहती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आ, हम बार बार इसको अगले स्तर पर ले जाने की कोशिश करेंगे क्योंकि आपका जो फीडबैक है वो मेरे लिए एक फूड का काम करता है। और विनम्रता के साथ आ, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप अपना जो सही एक ईमानदार फीडबैक जो है वो ज़रूर देते रहें। इन शब्दों के साथ धन्यवाद।